हेलो एवरीवन, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे Ace of pentacles. सबसे पहले देखिए, इसका जो एलिमेंट है ना, ये अर्थ एलिमेंट का है। इसका ज़ोडिएक साइन है कैप्रिकॉन है। येस नो की रीडिंग में ये येस कहला जाएगा। ये कार्ड जब भी आएगा ना तो ऐसा समझिए लक आपके साइड है। एस मतलब क्या है? एस मतलब न्यू बिगिनिंग। आपके लाइफ में बहुत ज़्यादा न्यू बिगिनिंग होगा, मतलब प्रॉस्पेरिटी होगा, न्यू अपॉर्चुनिटी आएगा, पैसा आएगा। और ये जो कॉइन है ना, ये दर्शाता है हमारा मटेरियल वर्ल्ड को, मतलब हमारे पास पैसा, धन दौलत, प्रॉपर्टी। और ये जो हैंड है ना, ये डिवाइन का हैंड है। और देखो यहाँ जो फूल पौधे दिख रहे हैं ना, ये हमारा मतलब जहाँ भी आप देखिए ऐसे पेड़ होंगे, पौधे रहेंगे, फ्लावर्स रहेंगे ना, वो हमारा ग्रोथ सक्सेस को दिखाता है। ठीक है, अब देखो ये कार्ड जब भी आएगा ना तो आप अपने क्लाइंट को ये बोल सकते हो कि आपको किसी चीज़ का कमी नहीं होगा, आप आराम से आगे बढ़ो, अपना गोल एम्बिशन को ना पूरा प्रॉपर तरीके से सेट करके रखो ताकि आप आराम से आगे बढ़ पाओ। और ये कार्ड ना मैनिफेस्टेशन का भी कार्ड बोला जाता है। अभी आप रेडी हो कोई चीज़ को मैनिफेस्ट करने के लिए, अभी आपका जो ऑरा है ना, आपका जो वाइब्रेशन है बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है और आप किसी भी चीज़ को ना बहुत ईजीली मैनिफेस्ट कर पाओगे। अब देखो, जब भी ये card money, career, job related आएगा तब हम इसको कैसे रीड करेंगे। सबसे पहली बात है, ये कार्ड लॉटरी कार्ड है। आप अपने क्लाइंट को ये बोल सकते हो कि आपके जो भी प्लान्स हैं करियर रिलेटेड, उसको लेकर आगे बढ़ो। बहुत जल्दी मतलब उस वो प्लान में ना आपको सक्सेस मिलेगा, उसमें ज़्यादा कोई स्ट्रगल नहीं आएगा। और ये कार्ड जब भी आएगा आप अपने क्लाइंट को ये भी बोल सकते हो कि फाइनेंशियल अपॉर्चुनिटी आएगा, मतलब आप एक ही साथ ना बहुत ज़्यादा इनकम सोर्स जनरेट कर सकते हो, मतलब मल्टीपल इनकम सोर्स आप जनरेट कर सकते हो। अगर आप कोई बिजनेस करना चाहते हो तो बिजनेस करो, बहुत अच्छा टाइम है, बहुत अच्छा मतलब अपॉर्चुनिटी आपको मिलेगा, बहुत अच्छे अच्छे लोग आपसे जुड़ेंगे। अगर आप प्रमोशन के लिए रुके हो ना तो बहुत जल्दी आपको प्रमोशन भी मिलने का चांसेस है। अगर अगर आप मतलब जॉब ढूंढ रहे हैं तो बहुत जल्दी आपको जॉब भी मिल जाएगा और अच्छी सैलरी के साथ आपको जॉब मिलेगा। अगर आप कहीं पैसा इन्वेस्ट करने के बारे में सोच रहे हो, अगर ये कार्ड आ जाएगा ना तो आप बेफिक्र इन्वेस्टमेंट करो, आपको जो रिटर्न मिलेगा ना वो डबल मिलेगा। और एक चीज़ बात याद रखना, जब भी ये कार्ड आएगा ना तो थोड़ा आप खर्चीले भी बन जाओगे, तो सोच समझ कर ना पैसा इन्वेस्टमेंट करो। भले ही आपके पास बहुत ज़्यादा पैसा आएगा, लेकिन आप जहाँ भी खर्चा करोगे ना थोड़ा सोच समझ कर खर्चा करोगे, नहीं तो अगर आप सोच समझ कर खर्चा नहीं करोगे ना तो आने वाले टाइम में मतलब आपको जब भी ज़रूरत पड़ेगा ना तो मे भी आपके पास पैसा नहीं बचेगा। अब देखो, जब भी ये कार्ड सिंगल्स के रीडिंग में आएगा तब हम इसको कैसे रीड करेंगे। सबसे पहली बात है, आप अपने क्लाइंट को ये बोल सकते हो कि कोई एक ऐसा पर्सन मिलेगा आपको जो आपको लाइफ में ना स्टेबिलिटी देगा, सिक्योरिटी देगा, मतलब हर तरफ से आपको ना मतलब सिक्योर फील होगा उसके साथ। और ये पर्सन जो भी है ना मतलब एक न्यू पर्सन होगा और ये पर्सन आपको ना कोई वर्क या बिजनेस रिलेटेड फील्ड में मिलेगा। मतलब जैसे समझ लो आप कोई मीटिंग में गए हो या फिर आप जहाँ काम करते हो वहाँ ये पर्सन मिलेगा, या फिर ऐसे समझ लो आपके बिजनेस में जो मतलब पार्टनर रहेंगे वो भी शायद हो सकता है, मतलब कोई वर्क रिलेटेड ऐसा पर्सन आपको मिलेगा। और जब भी ये पर्सन आएगा ना आपके लाइफ में, मतलब आप इजीली उसके साथ कनेक्ट हो पाओगे, मतलब आपको कोई तकलीफ नहीं होगा कि ये पर्सन के साथ मेरा सब सही चलेगा या नहीं चलेगा, मतलब आपका कोई सेकेंड थॉट नहीं आएगा। अब देखो जब भी ये रिलेशनशिप के रीडिंग में आएगा तब हम इसको कैसे रीड करेंगे। अगर रिलेशनशिप में लड़ाई झगड़ा चल रहा है और ये कार्ड आ गया तो ऐसा समझ लो जितना भी लड़ाई झगड़ा है ना वो सब खत्म हो जाएगा। अभी आप दोनों का एक रिलेशनशिप ना मतलब एक न्यू लेवल पे जाएगा, जहाँ मतलब सिक्योरिटी रहेगा, स्टेबिलिटी रहेगा, बहुत सारा एक्साइटमेंट रहेगा। मतलब आप समझोगे अपने पार्टनर को, आपके पार्टनर आपको समझेंगे, मतलब आप दोनों मतलब एक साथ रहोगे ना तो आपको लगेगा कि हाँ मैं ब्लेस्ड फील कर रहा हूँ, ऐसा टाइप का सिचुएशन रहेगा। और आप दोनों ना एक दूसरे को ना बहुत ज़्यादा सपोर्ट भी करोगे, मतलब मतलब आप दोनों ना एक दूसरे को ना अच्छे से फ्रीडम दोगे, मतलब जिसको जो करना है कर सकते हो, कोई रोक टोक नहीं रहेगा। लेकिन अंदर ही अंदर आप दोनों एक दूसरे को बहुत ज़्यादा रेस्पेक्ट करते रहोगे, समझते रहोगे, और वो चीज़ रिलेशनशिप में भी दिखेगा। और आपके आसपास जो भी रहेंगे ना वो भी बोलेंगे कि हाँ अभी इन दोनों का रिलेशनशिप एक नया लेवल पे जा चुका है, मतलब एक सॉलिड फाउंडेशन आप दोनों का बन गया रहेगा। आप देखो जब भी ये कार्ड हेल्थ के रीडिंग में आएगा तो आप अपने क्लाइंट को ये बोल सकते हो कि बहुत जल्दी आप एक न्यू लाइफस्टाइल को फॉलो करोगे, डाइट प्लान को फॉलो करोगे, और आपका जो भी डिजीज़ मतलब आप जो भी मतलब इलनेस रहेगा, जो भी बीमारी रहेगा ना वो ख़त्म हो जाएगा। मतलब आपको कुछ कुछ ऐसा डॉक्टर मिल जाएंगे जो आपको सही से ट्रीटमेंट देंगे, या फिर आप ऐसा कोई डाइट या कोई भी ऐसा भी कोई मतलब योगा कर सकते हो, एक्सरसाइज कर सकते हो, जिसके वजह से ना आपका लाइफस्टाइल में बहुत ज़्यादा सुधार होगा। और जब भी ये कार्ड स्पिरिचुअलिटी में आएगा तो आप अपने क्लाइंट को ये बोल सकते हो कि अभी सही टाइम है, आप ना बहुत सारा मतलब स्पिरिचुअल जर्नी पे आप जा सकते हो। मतलब अगर कोई आप मेथड सीखना चाहते हो, अगर आप कोई कोर्स सीखना चाहते हो तो कर सकते हो, बहुत अच्छा टाइम है। अभी आप अच्छे अच्छे न्यू टेक्निक सीख कर ना अप्लाई कर सकते हो मैनिफेस्टेशन में, और आपको मतलब जो भी आप मैनिफेस्ट करोगे ना वो चीज़ सच में मतलब पूरा होगा आपके लिए, मतलब उसमें कोई रोक टोक या रुकावट नहीं आएगा, यूनिवर्स भी आपके साथ रहेंगे। अब देखो जब भी ये कार्ड रिवर्स में आएगा तब हम इसको कैसे रीड करेंगे। सबसे पहला पॉइंट आप अपने क्लाइंट को ये बोल सकते हो कि आपको पैसा का दिक्कत हो सकता है, या फिर ऐसा हो सकता है कि आपको अपॉर्चुनिटी नहीं मिलेगा, आप बहुत ज़्यादा खर्चीले हो जाओगे, फाइनेंशियल प्रॉब्लम हो सकता है, या फिर आप बहुत ज़्यादा कर्जा ले सकते हो, ठीक है। आप ज़्यादातर मतलब आपके लाइफ में ना ज़्यादातर आप पैसा को ही इम्पोर्टेंस दोगे, करियर या फिर रिलेशनशिप, घर वालों को ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं दोगे, बस करियर करियर या ऐसा समझो बस पैसा चाहिए पैसा चाहिए, वैसे टाइप का मतलब आप हो जाओगे। और मतलब आपके लाइफ में बहुत ज़्यादा इंस्टेबिलिटी होगा, मतलब कोई चीज़ का सिक्योरिटी नहीं रहेगा, मतलब हमेशा मतलब आपकी लाइफ में चेंजेस आएगा, जिसकी वजह से ना आप मतलब प्लान नहीं कर पाओगे फ्यूचर में कि क्या होगा, कैसे करूँगा, मतलब आपको बिल्कुल भी आ, मतलब एक विजडम नहीं होगा कि मैं कैसा करूँगा आगे चल के।